hello friends welcome to our 30 kitchens आज की जो हमारी रेसिपी है उसे हम बोलते है गाका मॉले गाका मॉले डेसिक्लिब एक 1997 रेसिपी है जिसको आज आज इंडियन स्टाइल से बनाएंगे गौका मोले को आप चिप्स के साथ, नाचोस के साथ, टेकोस के साथ, क्रैकर्स के साथ खा सकते हैं, डिप करके तो आइए उसको बनाने के लिए क्या क्या इंग्रेडियन्स चाहिए? वो हम देख लेते हैं यह मैंने दो राइप अवाकाडो लिये हैं, जिसको हम बटर फ्रूट भी कहते हैं, तहां पे मैंने एक मीडियम साइस की बारिक कटी हुई प्याज ली है, एक मीडियम साइस का बारिक कटा हुई टमाटर लिया है, दो बारिक कटी हुई हरी मिर्ची ली है, एक टेबल स्पू पॉडर 1.5 teaspoon, ब्लैक सॉल्ट 1.5 teaspoon, यह चाट मसाला यूज़किया है 1.5 teaspoon, नमक आप स्वाद अनुसार लें, यहां मैंने 1.5 teaspoon लिया होगा है, तो अब स्टार्ट करते हैं हम यह रेसिपी बलाना, इसके लिए सबसे पहले जो आवा काड़ है, इसको आप इस टाइप से काट अब एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और फोक की हैब से इसका पुरा पर्प निकाल लेंगे झाल झाल लेंगे अब फोक से इसको अच्छे से मैश कर लेंगे बहुत ही इसली यह मैश हो रहा है चोकि यह राइप अवकड़ो हमने यूज किया है जब यह ठीक से मैश हो जाए तो आप इसमें जितने इंग्रेडियन्स है वो एके करके आट कर लें यह प्याज हरी मिर्जी तमाटर बारे कटा हुआ हरा धनिया अब यह हमने इसमें डाला लेमेन जूस और अब यह सारे मसाले अब हम इसको मिक्स करेंगे अब मैं इसको बाउल में निकाल लेती हूँ गौके मॉले बिल्कुल रेडी हो चुका है यह जो गौके मॉले है इसको आपको बनाने के आदे घंटे में ही यूज कर लेना है और फ्रिज में बिल्कुल नहीं रखना है जो की फ्रिज रखेंगे या वैसे आप रखेंगे तो यह काला पड़ेगा और इसका टेस्ट भी खराब होगा तो फ्रेंड्स आप इंजॉय कीजिए गौके मॉले चिप्स के साथ नाचोस के साथ और मुझे अपने फीडबाक दीजिए कमेंट सेक्शन में